नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, काफ़ी दिनों से लोगों के कमेंट्स आ रहे थे कि CGHS के कार्ड के बारे में हमें कुछ और बताइए। उनके काफ़ी सारे क्वेश्चंस थे, जैसे कि CGHS कार्ड की लिमिट क्या होती है, इस कार्ड को हम इंडिया में कहीं भी कैरी कर सकते हैं या नहीं। तो कुछ ऐसे ही प्रश्नों के जवाब देने के लिए मैंने सोचा क्यों ना हम इसके लिए एक वीडियो बनाया जाए, जिससे कि आपको कंप्लीट इसकी जानकारी मिल सके। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी लोगों से गुजारिश रहेगी हमेशा की तरह कि वीडियो कंप्लीट देखें ताकि इसकी फुल जानकारी आपको इस वीडियो में मिल सके। दोस्तों, सबसे पहले what is the limit of CGHS इसका मतलब ये है कि levels in pay matrix as per seven CPC जो थे, जैसे level one to five, level six, seven to eleven और या फिर लेवल ट्वेल्व एंड अबव, तो उन सब के लिए जो कंट्रीब्यूशन पर मंथ है वो इस प्रकार है। लेवल वन टू फाइव का रहेगा rupees two fifty, level six में रहेगा rupees four fifty, level seven to eleven में रहेगा रुपीज़ सिक्स फिफ्टी और लेवल ट्वेल्व एंड अबव रहेगा रुपीज़ वन थाउजेंड। तो ये तो थी लिमिट ऑफ CGHS. दोस्तों, दूसरा क्वेश्चन है what is the amount to be paid for CGHS card for pensioners. इसका मतलब पेंशनर्स को CGHS कार्ड बनवाने के लिए क्या अमाउंट देनी पड़ती है। तो दोस्तों, सबसे पहले है अगर CGHS कार्ड बनवाना है तो he has to pay the amount for 120 months, मतलब 120 महीने का इसमें सब्सक्रिप्शन देना पड़ता है, जो कि 450 के हिसाब से है। तो अगर हम 450 को 120 से गुणा करेंगे तो वो आएगा चौवन हज़ार रुपये। तो इसका मतलब है कि every pensioner has to pay rupees fifty four thousand. लेकिन इसमें पे लेवल सेवन टू इलेवन में अगर जाए तो इसका कंट्रीब्यूशन पर मंथ बनेगा रुपीज़ सिक्स फिफ्टी। तो 650 को अगर हम 120 महीने से गुणा करते हैं तो वो आएगा अठहत्तर हज़ार रुपये, जो कि उसको हम लाइफ टाइम कंट्रीब्यूशन भी कह सकते हैं। तो यह थी C G H S card for pensioners के लिए उसकी अमाउंट। एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि can I use my C G H S card anywhere in India? तो इसका जवाब रहेगा yes, subsequent to computerization C G H S facilities can be availed from any wellness centre in India. इसका मतलब ये है कि कंप्यूटराइजेशन की वजह से CGHS कार्ड की फैसिलिटी आपको हर एक वेलनेस सेंटर में कहीं भी इंडिया के अंदर आपको मिल सकती है। तो यह क्वेरी भी क्लियर है इस। दोस्तों, अगला सवाल है कि is CGHS compulsory? तो इसका जवाब रहेगा yes, for both working and retired central government employees CGHS contribution is compulsory. इसका मतलब बोथ वर्किंग मतलब जो लोग काम कर रहे हैं या फिर जो रिटायर हो गए हैं उन सभी के लिए जो है CGHS कार्ड कंपलसरी है और इसका कंट्रीब्यूशन भी कंपलसरी है। पेंशनर्स जो कि ईयरली बेसिस पे अगर इस कंट्रीब्यूशन का लेना चाहते हैं तो वो 10 साल के लिए ले सकते हैं, या फिर जो लोग लाइफ लॉन्ग लेना चाहते हैं वो लाइफ लॉन्ग भी इसमें ले सकते हैं।
दोस्तों, एक और इम्पोर्टेंट सवाल है कि is homeopathy covered under CGHS? तो इसका जवाब रहेगा yes, of course. Ayush dispensaries under CGHS, there are 81 Ayurveda, Unani, Siddha and homeopathies CGHS dispensaries which are located in Delhi oblique NCR. इसका मतलब है कि टोटल 81 जो आयुर्वेदा, यूनानी, सिद्धा, होम्योपैथी है वो इसमें अवेलेबल हैं जो कि दिल्ली एनसीआर में है। और इसके अलावा आउटसाइड दिल्ली एनसीआर आपको 17 CGHS के अंदर ये सारी फैसिलिटीज़ मिलती हैं। दोस्तों, अगला सवाल है what is CGHS in income tax? इसका मतलब है कि आपका CGHS अगर कंट्रीब्यूशन लेते हैं तो इसमें इनकम टैक्स में क्या फ़ायदा होता है। तो मैं आपको बता दूं कि जो लोग 60 साल से नीचे हैं उनको इसमें पच्चीस हज़ार की डिडक्शन रिबेट मिलती है और जो लोग 60 साल से ऊपर हैं उनको थर्टी थाउजेंड तक की रिबेट इसमें मिल सकती है। दोस्तों, आखिरी सवाल है हमारा, can CGHS beneficiary directly attend private hospital? तो इसका जवाब रहेगा yes. Facilities under CGHS at private empanelled hospitals are available to the beneficiaries on production of valid CGHS card. इसका मतलब है जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स CGHS empanelled हैं वहाँ पर डायरेक्टली जाने पर आपको अटेंड किया जाएगा अगर आपके पास CGHS valid card है। तो दोस्तों, इस वीडियो को हम यहीं समाप्त करते हैं। आशा करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.